तो दोस्तों, आपके कंप्यूटर में बैकग्राउंड में अगर बहुत सारे ऐप अपने आप चलते हैं, उसके वजह से आपका सिस्टम जो है वो स्लो हो जाता है। तो कैसे आप जितने भी ऐप्स है जो बैकग्राउंड में चलते हैं उसको कैसे आप बंद कर सकते हैं, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। Windows 10 में सबसे पहले आप स्टार्ट में जाएंगे और सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पे लास्ट में प्राइवेसी मिलेगा आपको, यहाँ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद ये जो लेफ़्ट साइड में जितने भी ऑप्शंस है इसमें आपको background apps में जाना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड ऐप जो है यहाँ पे शो हो रहा है और जिस जिस में ऑन है वो बैकग्राउंड पे चलता है। जैसे ये three D viewer, calculator, camera, Acrobat reader, Nvidia control panel, settings, sticky notes, WhatsApp, Windows security, ये सब बैकग्राउंड पे मेरा चल रहा है। तो इसमें से जो जो ऐप को आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में ना चले वो सबको आप डिसेबल कर सकते हैं। ऐसे करके आप इसको ऑफ करेंगे तो ये थ्री डी व्यूअर बैकग्राउंड में नहीं चलेगा। मैं कैमरा बंद कर रहा हूँ, कैलकुलेटर बंद कर रहा हूँ। आप जो जो चाहते हैं बंद करने को वो सारे आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। यहाँ पे एक बटन है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो जितने सारे ऐप है वो सारे बैकग्राउंड पे बंद हो जाएंगे। लेकिन मुझे बहुत सारे ऐप जो है वो सब चाहिए तो मैं ऑन करके रख रहा हूँ। तो ऐसे करके आप अपने PC में background apps को बंद करेंगे और अपने PC का परफॉर्मेंस थोड़ा बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।